हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा तीन में आज हमारा विषय है हिंदी और उपविषय सर्दी आई। तो चलिए मिलकर इस worksheet को हल करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे, उसके बाद आज की डेट डालेंगे। प्रश्न एक, तुकांत शब्दों का उचित मिलान कीजिए। पहला है सर्दी, तो सर्दी को हम मिलाएंगे वर्दी से। सर्दी वर्दी। लाल, लाल बाल, चाल। कांप, कांप हाफ। घर सर। जर्दी बेदर्दी। प्रश्न दो, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। मौसम मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम लिखिए। मौसम मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, सर्दी, गर्मी, वर्षा। सर्दी लगने पर हम क्या क्या करते हैं? सर्दी लगने पर हम गर्म कपड़े पहनते हैं, काढ़ा, गर्म चाय, कॉफ़ी आदि पीते हैं। अंडे की जर्दी किसे कहते हैं? अंडे के पीले भाग को अंडे की जर्दी कहा जाता है। आपको गर्मी अच्छी लगती है या सर्दी, और क्यों? तो आपको जो भी मौसम अच्छा लगता है आपको उसके बारे में लिखना है। जैसे मुझे गर्मी अच्छी लगती है क्योंकि गर्मी में हमें ठंडी ठंडी आइसक्रीम खाने को मिलती है। प्रश्न तीन, दिए गए शब्दों को उनके अर्थों से मिलाइए। पहला है लादे। लादे का मतलब होता है पहने। बदन, बदन को हम मिलाएंगे शरीर से। तगड़े यानी मोटे। सर यानी सिर। जाड़ा मतलब सर्दी। प्रश्न चार, ग्रीष्म ऋतु पर आप अपनी भाषा में चार पंक्तियों की कविता लिखिए। तो जैसे मैंने लिखी है, तपता सूरज लू चलती है, हम सब की काया जलती है, गर्मी आग का है तंदूर, इससे कैसे रहेंगे दूर। इसी प्रकार आप अपनी अपनी भाषा में किसी भी चार पंक्तियां ऋतु ग्रीष्म ऋतु पर लिख सकते हैं। प्रश्न पाँच, डिब्बे में दिए गए चित्रों में से सर्दी के कपड़ों पर गोला लगाएं। तो सर्दी के कपड़ों में से हम गोला लगाते हैं। पहला है ये ऊनी कैप, फिर ये जैकेट, मफलर, मोटी ऊन की जुराबें और एक और जैकेट। तो ये ये कपड़े हम सर्दियों में पहनते हैं। कोरोना से बचाव के लिए हमेशा फेस मास्क पहने, हाथों को साबुन व पानी से बार बार धोते रहें, भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें व सामाजिक दूरी बनाए रखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।